नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना online institute target with Alok में। मैं Ravi Tiwari एक नए एपिसोड के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूँ। आज हम लोग जनगणना की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश की जनगणना से आपसे प्रश्न पूछे ही जाते हैं और राष्ट्रीय जनगणना से भी आप सभी लोगों से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमें वैसे तो प्रदेश की जनगणना को देखना है, लेकिन उससे पहले हम राष्ट्रीय जनगणना को भी देखने की कोशिश करेंगे। तो हम लोग जनसंख्या को भी पूरा कंप्लीट करेंगे और जनसंख्या के साथ साथ हम लोग नगरीकरण को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो हम राष्ट्रीय जनगणना को और नगरीकरण को पहले हिस्से में देखते हैं और इसके बाद दूसरा हिस्सा जो इसका होगा उसमें हम लोग देखेंगे आपके पूरे उत्तर प्रदेश की जो है जनगणना, है ना, उत्तर प्रदेश की आपकी जनगणना को भेज देखेंगे। एक नोट्स मैं आपको भेज चुका हूँ जिसमें उत्तर प्रदेश की जनगणना के बारे में आपको बताया गया है, लेकिन उस नोट्स में राष्ट्रीय जनगणना के आंकड़े नहीं है, है ना। आज मैंने राष्ट्रीय जनगणना से संबंधित नोट्स को तैयार करा दिया है, तो आज सभी लोगों को राष्ट्रीय जनगणना से संबंधित नोट्स मिल जाएगा। देखिए, जनसंख्या नगरीकरण या जनगणना के बारे में जब भी हम लोग बात करते हैं तो इसमें पढ़ने के लिए इतना ज्यादा है कि अगर हम लोग 35-40 पन्ने भी पढ़ते रहें तो हमारे लिए कम है। या फैक्चुअल इंफॉर्मेशन पर आधारित कुछ आपके आपसे इसमें प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ पर अगर हम प्रश्नों का आकलन करें, पिछले 10 वर्ष में आए हुए प्रश्नों का आकलन करें, तो हम निश्चित रूप से समझ पाते हैं कि जो मुख्यतः प्रश्न बनते हैं वो किन-किन पक्षों से बनते हैं। हमें बहुत ज्यादा अध्ययन की जरूरत नहीं है, है ना। देखिए, जैसे हमें देखना क्या-क्या है इस राष्ट्रीय जनगणना में, पहले तो हमें इस राष्ट्रीय जनगणना को वैश्विक परिप्रेक्ष्य में देखना है, है ना। वैश्विक परिप्रेक्ष्य में इसकी स्थिति क्या है, एक तो हमें यह देखना है। वैश्विक परिप्रेक्ष्य में जब हम इसको देख पा रहे हैं तो वैश्विक परिप्रेक्ष्य में देखने के बाद फिर हमें यह देखना है कि पाँच जगह से प्रश्न आपके बनते हैं। साक्षरता आपकी क्या है, साक्षरता के बाद जनघनत्व आपका क्या है, जनघनत्व के बाद आपकी दशकीय वृद्धि दर क्या है, दशकीय वृद्धि दर और वार्षिक वृद्धि दर, दशकीय वृद्धि दर आपका क्या है, है ना। इसके बाद आपका देखिए लिंगानुपात क्या है, लिंगानुपात क्या है। इसके बाद आपकी अनुसूचित जाति और जनजाति की, जनजाति की संख्या का प्रतिशत क्या है। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो प्रथम और अंतिम के आंकड़े आपसे पूछे जाते हैं, है ना। तो पहले भाग में हम राष्ट्रीय जनगणना को आराम से समझने की कोशिश करते हैं इन परिप्रेक्ष्य में, और राष्ट्रीय जनगणना को समझने के बाद फिर हम अपने प्रदेश की जनगणना को समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं और इतिहास से शुरुआत करते हैं जहाँ से आपके प्रश्न यहाँ से बनते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं पॉइंट वाइज में इसको आपको समझा देता हूँ। अगर हम विश्व परिप्रेक्ष्य में भारत के स्वरूप को देखें, जनगणना के वैश्विक परिप्रेक्ष्य में अगर हम भारत के स्वरूप को देखें तो यहाँ से बेटा हम शुरुआत करते हैं।
हम अच्छे से जानते हैं कि विश्व जनसंख्या में हमारा कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है, ठीक है। बहुत जल्दी हम प्रथम स्थान पर आ जाएँगे और इससे आशंकित होकर चीन ने हाल ही में अपनी वन चाइल्ड वन पॉलिसी, है ना, वन चाइल्ड वन पॉलिसी को खत्म कर दिया। चीन में एक पॉलिसी थी, कौन सी, कि एक परिवार या एक दंपत्ति या युग, एक युगल दंपत्ति के साथ एक ही बच्चा हो सकता है, one child one policy one nation, चीन की ये पॉलिसी थी। इससे क्या हुआ कि जो वृद्ध जनसंख्या थी उसका अनुपात बहुत ज्यादा हो गया चीन में और युवा जनसंख्या का अनुपात बहुत कम हो गया। तो अभी हाल ही में चीन एक ऐसा राष्ट्र है जिन्होंने वन चाइल्ड वन पॉलिसी को खत्म किया। वहाँ इससे पहले क्या होता था कि अगर आपकी एक से ज्यादा संतान है तो आपको जो सरकारी लाभ मिलते थे उन सरकारी लाभ के कुछ प्रतिशत से आपको वंचित कर दिया जाता था। भारत की बढ़ती हुई जनसंख्या को देखते हुए, क्योंकि हम कुछ करें चाहे ना करें लेकिन जनसंख्या हमारी बहुत बढ़ती है, सरकार इसके लिए बहुत ज्यादा प्रयास भी कर रही है लेकिन रोक नहीं पाए है। और यहाँ पर अब जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात हो रही है तो चीन आशंकित होकर वन चाइल्ड वन पॉलिसी को खत्म कर रहा है और भारत जनसंख्या नियंत्रण कानून बना रहा है कि बदली हुई परिस्थितियों की जरूरत है कि एक राष्ट्र इसको बढ़ावा दे रहा है इस चीज को खत्म करने के बाद और दूसरा राष्ट्र ऐसी एक चीज को लाने की कोशिश कर रहा है। तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से अगर हम लोग देखें तो विश्व जनसंख्या में भारत का दूसरा स्थान है और जिस प्रकार से उम्मीद लगाई जा रही है अगले पांच से सात वर्षों में हमारा प्रथम स्थान इसमें हो जाएगा। दूसरा, अगर हम पूरे विश्व की जनसंख्या को सौ प्रतिशत माने, अगर हम मानते हैं कि पूरे विश्व में जो निवासित व्यक्ति हैं वो सौ प्रतिशत है, तो इन सौ प्रतिशत का सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत, लगभग साढ़े सत्रह प्रतिशत आपके भारत में निवास करता है। क्लियर? साढ़े सत्रह प्रतिशत कहां निवास करता है? भारत। तो हम वैश्विक जनसंख्या जितनी हमारी है उसके साढ़े सत्रह परसेंट जो पृथ्वी पर व्यक्ति निवास करते हैं वो अपने देश में, अपने भारत में निवास करते हैं। तो हम वैश्विक जनसंख्या के लगभग साढ़े सत्रह परसेंट को कवर करते हैं या सत्रह, साढ़े सत्रह परसेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, क्षेत्रफल के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो हम सातवें स्थान पर हैं। अच्छे से क्लियर है आपको? चलिए, क्षेत्रफल के स्थान से अगर हम लोग देखें तो हम लोग सातवें स्थान पर है और सातवें स्थान में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे बताइए आप सभी लोग, आप कमेंट भी करिएगा, पहला स्थान किसका है? रूस का है, फिर कनाडा है, फिर चीन है, है ना? क्या है बताओ? रूस है, फिर कनाडा है, फिर चीन है, ठीक है, हाँ, फिर क्या है बताओ? अमेरिका है, यूएसए, आपका अमेरिका है, ठीक है। चौथा स्थान हो गया रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका। और इसके बाद जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो क्या है? ब्राजील है और फिर ऑस्ट्रेलिया है ना। तो फिर क्या है बताइए? ब्राजील है और फिर ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है, और ऑस्ट्रेलिया के बाद अगर हम लोग बात करें तो फिर भारत है, और भारत के बाद भी अगर एक देश की बात करें तो फिर अर्जेंटीना है। अर्जेंटीना क्लियर कौन है? अर्जेंटीना। इसको एक कोट से मतलब लोग याद रखते हैं, जिस कोट को क्या कहते हैं बताइए? रक्कूबाई। आप लोग भी इस कोट को याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को आता हो, लेकिन हम इस क्रम को जब भूल जाते हैं तो हम इससे याद करते हैं। आर से क्या हो गया? रूस हो गया। पहले सी से क्या हो गया? कनाडा हो गया। दूसरे सी से क्या हो गया? चीन हो गया। यू से क्या हो गया? यूएसए, अमेरिका हो गया। बी से क्या हो गया? ब्राजील हो गया। ए से क्या हो गया? ऑस्ट्रेलिया हो गया। और इस आई से क्या हो गया बताइए? इंडिया हो गया, है ना। तो रक्कूबाई के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा स्थान है बताइए? सातवां स्थान हमारा यहाँ पर है। आगे बढ़ते हैं, 2011 की जनगणना को अगर हम लोग देखें तो 2011 की जो जनगणना थी, अब तो 21 में होने वाली है, 16वीं, तो ये अब तक की कुल 15वीं जनगणना थी, है ना। अब तक की कुल 15वीं जनगणना है, स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना है, है ना, और 21वीं सदी की दूसरी जनगणना है। तीनों ही डाटा को याद रखना है, ठीक है। 2011 की जनगणना को अगर हम लोग देखें तो 2011 की जो जनगणना है बेटा, 2011 की जनगणना अब तक की कौन सी जनगणना है बताइए? 15वीं जनगणना है। स्वतंत्र भारत की 1947 के बाद की कौन सी जनगणना है बताइए? सातवीं जनगणना है। और 21वीं सदी की कौन सी जनगणना है? दूसरी जनगणना है। इस जनगणना का आदर्श वाक्य क्या है, है ना? तो इस जनगणना का जो आदर्श वाक्य है वो क्या है बताइए? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। किस जनगणना का? पंद्रहवीं जनगणना का जो 2011 में आयोजित की गई थी, इसका जो आदर्श वाक्य क्या था बताइए? पूछा जाता है तो इसका आदर्श वाक्य था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। भारत की जनगणना 2011 का जो शुभंकर था वो एक प्रगणक शिक्षिका थी, है ना। क्या थी? प्रगणक शिक्षिका को बनाया गया था। मैस्कोट शुभंकर एक प्रगणक शिक्षिका को बनाया जाता गया था महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के हिसाब से और शिक्षा की भूमिका को जनता में अहम अहम रोल देते हुए प्रगणक शिक्षिका, कंप्यूटर की शिक्षिका को एक जो है मैस्कोट के रूप में, एक शुभंकर के रूप में प्रस्तुत किया गया था 2011 की जनगणना के। ठीक है, आइए भारत की कुल जनसंख्या 2011 में कितनी थी उस जनगणना के हिसाब से देखें बेटा तो लगभग 121.08 करोड़ थी, है ना। जो कि 2001 की जो जनगणना थी वो कितनी थी? 102.87 करोड़ थी। अंतर देखिए ये कितनी थी बताइए? 121.08 करोड़। जितने प्रश्न में आपसे यहां से पढ़ता जा रहा हूं, आप रनिंग लैंग्वेज में पढ़िएगा, मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से नोट्स लड़ा के आपको भेजा है, ठीक है। तो 121 करोड़ थी और 2001 में क्या थी ये बताइए? एक सौ दो दशमलव आठ सात करोड़ थी, ठीक है? उस हिसाब से अगर हम इसके अंतर में वृद्धि देखें तो वृद्धि जो हुई वो कितनी हुई? अठारह दशमलव एक आठ करोड़ की वृद्धि हुई। तो अगर हम लोग संख्या में इस दस की वृद्धि दर को देखें तो संख्या में जो दस की वृद्धि दर थी वो कितनी थी? अठारह दशमलव एक आठ करोड़ संख्या में वृद्धि दर थी जो इस दस वर्ष में हुई थी। ये प्रश्न भी बेटा आपसे पूछा गया गया है, जा चुका है। ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा चुका है और ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा चुका है। आइए आगे बढ़ते हैं। 2001 से 2011 के बीच 10 की वृद्धि दर को अगर हम लोग देखें, है ना, तो 17.7 प्रतिशत है, क्लियर है? और वार्षिक वृद्धि दर को देखें तो एक दशमलव छह पांच चार प्रतिशत औसतन है, है ना, एक दशमलव छह चार प्रतिशत क्या है बताइए, औसतन है, ठीक है। इस तरह 2045 तक भारत विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा, लेकिन 2019 में जो आंकड़े आए हैं उस 2019 के आंकड़ों के अनुसार इतने दूर जाने की जरूरत नहीं है। 2027 में ही भारत जिस तरीके से बढ़ रहा है और हम जनसंख्या नियंत्रण कानून जैसी चीजें अगर नहीं लाए तो 2027 में ही हम विश्व के सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश बन जाएंगे। क्लियर है? आइए, 1921 को जनसंख्या की दृष्टि से महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। यह प्रश्न कई बार बेटा आपसे पूछा जा चुका है कि जनसंख्या की दृष्टि से महान विभाजक वर्ष किसको कहा जाता है, तो जनसंख्या की दृष्टि से महान विभाजक वर्ष दो हज़ार उन्नीस, दो, उन्नीस सौ इक्कीस को कहा जाता है। देखिए, या तो बढ़ती हुई जनसंख्या, या तो बहुत सीमित जनसंख्या में जब एकदम से बढ़ोतरी हो, है ना, या बहुत बढ़ रही हुई जनसंख्या में एकदम से कम हो जाए या रुकावट हो जाए, है ना, तो ऐसे वर्षों को महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। ऐसा ही एक वर्ष 2019 था, तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से उन, सॉरी, ऐसा ही एक वर्ष 1921 था, तो जनसंख्या के दृष्टिकोण से 1921 को महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। अगर हम विवरणों की बात करें तो सबसे पहला विवरण कहां मिलता है, तो जनसंख्या के दृष्टिकोण का सबसे पहला विवरण अबुल फजल द्वारा रचित आईने अकबरी में मिलता है, है ना। तो अगर ये पूछा जाए कि किस मुगल कालीन शासक, है ना, या किस मुगल कालीन व्यक्ति ने, या किस मुगल कालीन दार्शनिक ने, किस मुगल कालीन लेखक ने सबसे पहले जनगणना का उल्लेख किया, तो किसने किया? अबुल फजल ने किया। और किस किताब में किया? आईने अकबरी। ये प्रश्न भी कम से कम तीन से चार बार आपसे पूछा जा चुका है कि जनगणना के सर्वप्रथम उल्लेख कहां प्राप्त होते हैं? आईने अकबरी में होते हैं, अबुल फजल द्वारा, हाँ, रचित आईने अकबरी में। ब्रिटिश भारत की अगर हम लोग बात करें, है ना, तो 1872 में लॉर्ड मेयो द्वारा, 1872 में लॉर्ड मेयो द्वारा पहली बार जनगणना कराई गई थी, लेकिन 1881 से जब लॉर्ड रिपन का समय था, लॉर्ड रिपन का समय, तो यह नियमित रूप से प्रारंभ हुई। यह नियमित रूप से प्रारंभ हुई। प्रश्न दो प्रकार से बनता है कि सबसे पहली जनगणना किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में हुई थी, तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में इसका प्रारंभ हुआ था। और फिर पूछा जाता है कि किस गवर्नर जनरल के शासनकाल से जनगणना को नियमित किया गया था, तो नियमित कब से किया गया था बताइए? 1821 से। किसके शासनकाल से? लॉर्ड रिपन के शासनकाल से यहां पे क्या किया गया था, इसको नियमित किया गया था। क्लियर है? आइए चलिए अब जनगणना के आंकड़े देख लेते हैं एक बार, है ना। पहले राष्ट्रीय आंकड़ों को देखते हैं। अगर हम कहें कुल जनसंख्या कितनी है, हम लोग क्लियर कर चुके एक सौ इक्कीस दशमलव शून्य आठ करोड़। पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? बासठ दशमलव तीन दो करोड़। महिलाओं की जनसंख्या कितनी है? अट्ठावन दशमलव सात पांच करोड़। अब यहीं पर आपसे अंतर पूछ लिया जाता है, तो अब आप मैथमेटिक्स इतना जानते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पुरुषों की और महिलाओं की जनसंख्या में अंतर कितना है, तो आप करोड़ में आसानी से अंतर को निकाल सकते हैं, ऑप्शन में वो अंतर रहता है। ये डाटा कई बार पूछे जा चुके हैं, इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, जीरो से छह वर्ष की आयु की जनसंख्या कितनी है? सोलह दशमलव चार चार करोड़, है ना। तो अगर प्रतिशत में देखें तो बताओ कितने प्रतिशत हो गया, तो इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत आपका क्या है बताइए, पुरुषों की संख्या है, और अड़तालीस दशमलव पांच तीन प्रतिशत। तो अगर प्रतिशत में अंतर लेना है तो यहां से तुरंत मेरे साथ जब आप इस एपिसोड को देख रहे हैं, पॉज करके प्रतिशत के अंतर को भी निकाल के यहां से लिख लीजिए और संख्या के अंतर को भी यहां से निकाल के लिख लीजिए। दस की वृद्धि दर कितना है? सत्रह दशमलव सात। कहीं कहीं बेटा ये सत्रह दशमलव छह नौ प्रतिशत भी मिलता है, है ना। तो छह नौ प्रतिशत को यहाँ पे क्या लिखा जाता है, सात लिखा जाता है। तो जीरो पॉइंट वन परसेंट के डाटा से आप ये मत होइएगा कि कंफ्यूज हो जाओ और आपको लगे कि ये गलत है, ऐसा नहीं है। कहीं कहीं किताबों में सत्रह दशमलव सात प्रतिशत भी लिखा है और कई किताबों में सत्रह दशमलव छह नौ प्रतिशत भी लिखा है। आइए, नगरीय जनसंख्या कितनी है? तो नगरीय जनसंख्या है इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत। ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? तो ग्रामीण जनसंख्या है आपकी अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत। लिंगानुपात कितना है? तो राष्ट्रीय लिंगानुपात है नौ सौ तैतालीस एक हजार पर, है ना। प्रति एक हजार पर कितना है बताइए? नौ सौ तैतालीस है। और जनघनत्व कितना है? जनघनत्व है थ्री एट्टी टू, है ना, तीन सौ बयासी है। क्लियर? जनघनत्व थ्री एट्टी टू। और कभी-कभी एक बात भी देखिए, जनघनत्व यहां पर एक साथ लिखा है, आपको जनघनत्व को कभी-कभी कभी भी अलग नहीं लिखा जाता, जनघनत्व को एक साथ ही लिखा जाता है, हमेशा ध्यान रखिए। अलग लिखना हिंदी की मिस्टेक के रूप में आपके सामने है ना, ये हिंदी की गलती के रूप में आपके सामने है, जनघनत्व को कभी भी अलग नहीं। तो ये एक सामान्य आंकड़े हैं जो अक्सर बारंबारता में आपसे पूछे जाते रहते हैं, ठीक है। चलिए अब हम इनको कैटेगराइज करते हैं, क्लियर, जो आपसे प्रश्नों के रूप में होते हैं। साक्षरता दर कितनी है? 73 परसेंट, तिहत्तर प्रतिशत की साक्षरता दर है, जिसमें पुरुष साक्षरता दर कितनी है? 80 प्रतिशत और महिला कितनी है? इतनी। अगर अंतर निकालना हो तो अंतर की ज़िम्मेदारी मैं आपको देता हूँ। अगर मैं कहूँ कि पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर के बीच का अंतर कितना है, तो ऐसे निकालना, ये तीन हो गया, बताओ दस में से चार गया, कितना बचा? छह, सात हो गया, कितना हो गया? हाँ, सोलह दशमलव तीन प्रतिशत का अंतर है। देश की जनगणना का दायित्व भारतीय संविधान के अनुच्छेद 246 द्वारा केंद्र सरकार को प्राप्त होता है। यह प्रश्न भी कई बार पूछा गया है। देखिए, जनगणना तो आपको बहुत सारी किताबों में मिल जाएगी, कहीं भी मिल जाएगी, लेकिन सारे प्रश्नों को मैंने क्या किया है, एक जगह समाहित किया है, जितने प्रश्न आपके जनगणना से बन सकते हैं, चाहे वो इतिहास देख लीजिए, इतिहास का हो, मुगल काल के विवरण हो, अनुच्छेद हो, सब एक जगह सेट किया है ताकि आप एक जगह पूरा करें। तो आपसे एक बार प्रश्न पूछा गया था जब आप यूपी ट्रिपल एससी में लोअर पीसीएस का एग्ज़ाम दे रहे थे कि जनगणना कराने का अधिकार केंद्र सरकार को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा प्राप्त है। तो जनगणना कराने का जो दायित्व है, भारतीय जो अधिकार है, वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 246 द्वारा केंद्र सरकार को प्राप्त है। ये आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। शिशु एवं मातृत्व मृत्यु दर, ठीक है। चलिए अब देखो, यहाँ से जब शुरू हो रहा है तो इसको समझ लीजिए। वर्तमान में राष्ट्रीय स्तर पर जन्म दर जो है वो कितनी है? 21 प्रतिशत है। क्लियर है बेटा, कितनी है? 21 प्रतिशत। आप इस कॉपी को जो आपकी ये प्रिंट आउट निकले कई बार अंडरलाइन करिएगा, इसमें से एक भी बुलेट या पॉइंट आपके छोड़ने लायक नहीं है। क्लियर। वर्तमान में राष्ट्रीय स्तर पर जन्म दर 21 प्रतिशत एवं मृत्यु दर जो है वो कितनी है? छह दशमलव सात प्रतिशत है, जिससे प्रति एक हजार की जनसंख्या पर मापा जाता है। तो आपसे पूछा जाता है कि जन्म दर और मृत्यु दर को प्रति कितनी संख्या पर मापा जाता है, प्रश्न पूछा गया है, तो दिया जाता है सौ, एक हजार, पांच हजार, इनमें से कोई नहीं है ना। तो प्रति एक हजार पर, सौ पर नहीं मापा जाता, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन यही होता है, ठीक है। सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य कौन सा है बताइए? मध्य प्रदेश है। सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। मातृत्व एवं शिशु बचाव के लिए बहुत सारी योजनाएँ सभी प्रदेशों द्वारा लाई जा रही हैं। उन प्रयासों के बाद भी अगर हम आंकड़े निकाल के देखें तो सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर वाला राज्य मध्य प्रदेश है। न्यूनतम शिशु मृत्यु दर वाला राज्य गोवा है।
न्यूनतम शिशु मृत्यु दर वाला राज्य क्या है? गोवा। शीर्ष जन्म दर वाला राज्य उत्तर प्रदेश है है ना? फिर क्या है? बिहार है और फिर मध्य प्रदेश। तीन तीन राज्यों की सीक्वेंस को आपको याद रखना है। शीर्ष जन्म दर वाले राज्य, जैसे आपसे पूछ लिया जाता है कि शीर्ष जन्म दर वाले राज्य का सही क्रम क्या है, है ना? तो बताओ शीर्ष जन्म दर वाला राज्य क्या है? उत्तर प्रदेश है, फिर बिहार है और फिर क्या है बताइए? मध्य प्रदेश है। और न्यूनतम जन्म दर वाला राज्य क्या है बताइए? गोवा है, फिर मणिपुर है और फिर केरल है। न्यूनतम जन्म दर वाला राज्य क्या है? सबसे पहले गोवा, फिर मणिपुर और फिर केरल। क्लियर है? ये आंकड़ा बिल्कुल क्लियर हो गया आपको, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं। लिंगानुपात देखिए, पहले तो देख लीजिए कि राष्ट्रीय लिंगानुपात कितना है। अभी मैंने क्लियर किया, राष्ट्रीय लिंगानुपात आपका कितना है बताइए? 943। ये राष्ट्रीय लिंगानुपात है प्रति एक हजार पर 943, ठीक, ये राष्ट्रीय लिंग। अब देखिए, अगर हम लोग देखें कि शीर्ष राज्य कौन सा है, तो राष्ट्रीय लिंगानुपात वाले शीर्ष दो राज्य आपके कौन से हैं? पहले पर है आपका केरल और दूसरे पे है आपका बताइए कौन सा? तमिलनाडु, ठीक है। चलिए, केंद्र शासित प्रदेश कौन से है? तो पहले पे है आपका पुदुचेरी और दूसरे पे है आपका लक्षद्वीप। आसान तरीके से फॉर्मेट किया है, जैसे एक साथ आप दोनों चीजों को देखें और क्लियर हो जाए। तो राज्य सबसे अच्छा कौन बताइए? केरल, और फिर क्या है? तमिलनाडु। और इसके बाद क्या है? केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो क्या है बताइए? ये पुदुचेरी और लक्षद्वीप, ये सर्वाधिक है, शीर्ष पर है। प्रश्न आपसे पूछा, न्यूनतम की बेटा बात करें, है ना, न्यूनतम, तो न्यूनतम की बात अगर हम लोग करें तो राज्य क्या है? हरियाणा। इसीलिए हरियाणा से हम लोगों को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजना को प्रारंभ करना पड़ा, है ना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हरियाणा के पानीपत से 2016 में, ठीक है। चलिए, हरियाणा सबसे राज्य में हरियाणा, और उसके बाद क्या है? जम्मू कश्मीर है। हरियाणा के बाद क्या है? जम्मू कश्मीर। केंद्र शासित प्रदेश की बात करें बेटा तो दमन एवं दीव 618 बहुत ही कम है, है ना। और उसके बाद क्या है? दादर एवं नागर हवेली 774। तो लिंगानुपात, राष्ट्रीय लिंगानुपात 943 है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? केरल, उसके बाद तमिलनाडु। न्यूनतम क्या है? हरियाणा और जम्मू कश्मीर। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी और लक्षद्वीप। और यहाँ पे क्या है? दमन एवं दीव और दादर एवं नागर हवेली। अगर हम साक्षरता की बात करें बेटा तो जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जो साक्षरता दर है वो आठ दशमलव एक छह प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। क्लियर? हाँ, भारत की साक्षरता दर में प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। साक्षरता दर तिहत्तर प्रतिशत है। वही साक्षर जनसंख्या में देखिए तीन चीजें दी गई हैं। साक्षर जनसंख्या में वृद्धि अगर हम लोग कहें तो कितनी है? छत्तीस दशमलव एक छह प्रतिशत है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पीसीएस में। क्लियर है? पीसीएस में ध्यान दीजिएगा। फिर क्या लिखा है? भारत की साक्षरता दर कितने प्रतिशत की वृद्धि है? तो आठ दशमलव एक छह प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है साक्षरता दर में। पिछली जनसंख्या से इस जनसंख्या को कंपेयर करने पर यह क्वेश्चन पूछा गया था लोअर पीसीएस में।
क्लियर? और साक्षरता दर है कितनी? तिहत्तर प्रतिशत। ये कॉमन क्वेश्चन है जिसको आप अलग से देखते हैं। ये इनिशियल इंफॉर्मेशन है जो आपको निकाल के अपने नोट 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 डाउन जिसको करना है। फिर आगे बढ़ते हैं। भारत में कुल सा, हाँ साक्षरता वाले राज्य, अधिकतम साक्षरता वाला राज्य क्या है? केरल, यहाँ पे भी टॉप में है। और इसके बाद क्या है? मिजोरम, और उसके बाद क्या है? गोवा। एक दो तीन अधिकतम साक्षरता दर, ठीक है। न्यूनतम साक्षरता दर यहाँ पे भी बिहार पहले पे, फिर अरुणाचल प्रदेश दूसरे पे, और फिर क्या है बताओ, राजस्थान तीसरे पर, ठीक है। तो अगर हम साक्षरता दर की बात करें तो अधिकतम साक्षरता दर वाले राज्य यहाँ पे दिए गए हैं और न्यूनतम साक्षरता दर वाले राज्य यहाँ पे दिए गए हैं। ये आपको दोनों सेट याद रखने हैं। परसेंटेज बहुत नहीं पूछा जाता, लेकिन नाम आपसे पूछे जाते हैं तो तीन तीन नाम यहाँ पे आपको याद रखने हैं। फिर लिखा है पुरुष साक्षरता वाले राज्य। देखो अधिकतम पुरुष साक्षरता वाले राज्य कौन से हैं बताइए? तो केरल है, फिर लक्षद्वीप है, फिर मिजोरम है। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले राज्य बिहार, अरुणाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश। महिला साक्षरता वाले राज्यों की बात करें तो अधिकतम महिला साक्षरता वाले जो राज्य है वो कौन कौन से हैं? केरल है, मिजोरम है, लक्षद्वीप है। और न्यूनतम महिला साक्षरता वाले राज्य बिहार है, राजस्थान है और झारखंड है, है ना। बिहार है, राजस्थान है और झारखंड है। फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, कुछ समझाने के लिए है नहीं। चलिए अब यहाँ पे देखिए परीक्षा उपयोगी सर्वाधिक शहरी साक्षरों की संख्या अगर हम पूछें आपसे कि कहाँ पे है तो बताइए कहाँ पे है? महाराष्ट्र पे। बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, मैं आपसे कह रहा हूँ बहुत सीमित पढ़ना है, ठीक है। सर्वाधिक शहरी साक्षरों की संख्या महाराष्ट्र में। सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरों की संख्या कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक शहरी एवं ग्रामीण लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है बताइए? केरल। क्लियर हो गया। न्यूनतम शहरी एवं ग्रामीण लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? हरियाणा। प्रश्न आपसे सीधे सीधे ना पूछ के इन रूपों में भी पूछे जाते हैं। ये पिछले वर्ष में पूछे गए प्रश्न इनसे और उसके उत्तर है। इसके बाद चले, सर्वाधिक शहरी शिशु जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है बताइए? उत्तर प्रदेश है। सर्वाधिक शहरी जनसंख्या में सर्वाधिक दस की वृद्धि वाला राज्य कौन सा है बताइए? सिक्किम है। ध्यान दीजिएगा, सर्वाधिक शहरी शिशु जनसंख्या तो उत्तर प्रदेश में है, लेकिन 10 वर्ष में वृद्धि जहाँ पर जहाँ पे हुई वो कौन सी है? सिक्किम है। सर्वाधिक विकलांग जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश, फिर बिहार, फिर पश्चिम बंगाल। ठीक, आइए, सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है? हिंदू है। सर्वाधिक दस की वृद्धि वाला धर्म कौन सा है? मुस्लिम है, है ना, हिंदू है। सर्वाधिक दस की वृद्धि वाला धर्म कौन सा है बताइए? मुस्लिम है। न्यूनतम दस की वृद्धि वाला धर्म कौन सा है बताइए? जैन है। न्यूनतम दस की वृद्धि वाला धर्म कौन सा है? जैन है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला धर्म कौन सा है? ईसाई है। ये धार्मिक जनसंख्या के आंकड़े अक्सर पूछे जाते हैं। सर्वाधिक हिंदू है प्रतिशत के हिसाब से, नोट्स में छूट गया है, ऐड कर लीजिए। प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक हिंदू प्रतिशत के आधार पर कहां पे है बताइए? हिमाचल प्रदेश में। और जनसंख्या के आधार पर कहां पे है? उत्तर प्रदेश में। जनसंख्या के आधार पर कहां पे है बताइए? उत्तर प्रदेश में। क्लियर? सर्वाधिक हिंदू प्रतिशत के आधार पर हिमाचल प्रदेश में, जनसंख्या के आधार पर उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक साक्षरता वाला धर्म कौन सा है बताइए? जैन है, है ना। सर्वाधिक साक्षरता वाला धर्म कौन सा है बताइए? जैन है। सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है बताइए? बिहार है। देखिए अब यहां से आप इसको जनघनत्व समझ लीजिए। वहां पे मैंने आपको साक्षरता लिंग अनुपात, सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है बताइए? बिहार है। और न्यूनतम जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है बताइए? अरुणाचल प्रदेश है। अभी मैंने राष्ट्रीय जनघनत्व आपको वहां पे क्लियर किया है, ठीक है। ये सीधे सीधे प्रश्न है जो आपसे पूछे जाते हैं। चलिए अब यहां पे देखिए, विश्व के सर्वाधिक जनसंख्या वाले नगर कौन से हैं, ठीक है। तो विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो नगर है वो शंघाई है, चीन, ठीक है। फिर कराची पाकिस्तान, और भारत में सर्वाधिक क्या है? मुंबई में, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले नगर समूह कौन से हैं? टोक्यो है। देखिए ये नगर की बात की गई है और ये नगर समूह की बात की गई। टोक्यो है, फिर दिल्ली है, फिर शंघाई है, ठीक है। चलिए विश्व के सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन से हैं? तो विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है बताइए? वो आपका सिंगापुर है, ठीक है। विश्व के न्यूनतम नगरीकृत देश कौन से हैं? तो वो आपके कौन से हैं बताइए? आइलैंड, त्रिनिदाद टोबैगो, बुरुंडी, ठीक है। तो सर्वाधिक नगरीकृत देश सिंगापुर, न्यूनतम नगरीकृत देश कौन से हैं? अब अगर इन जनघनत्व के आंकड़ों पर थोड़ी सी विस्तृत बात करें तो जनघनत्व कभी भी कभी ऋणात्मक भी रहा है और इसे प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर दर्ज किया जाता है। जैसे अगर आप लोग यहां पर देखेंगे तो 1911 से 21 के दशक में अगर हम लोग देखें तो जनघनत्व में जो वृद्धि थी वो ऋणात्मक थी। तो आपसे पूछा जाता है कि ऋणात्मक वृद्धि वाला जनघन जो आपका दशक था वो कौन सा था? तो जनघनत्व में ऋणात्मक वृद्धि वाला जो दशक था वो कौन सा था? 1911 से लेके 1921 का दशक था। देश में राज्य स्तर पर अगर हम लोग देखें तो जनघनत्व में बहुत सारी असमानताएं विद्यमान है। 2011 के अंतिम जनगणना रिपोर्ट के अनुसार अरुणाचल प्रदेश में जहां पर जनघनत्व 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, वहीं बिहार में 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। मतलब एक जगह बहुत न्यूनतम है 17, तीन अंकों में भी नहीं है, और एक जगह कितना है बताइए? 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक जनघनत्व दिल्ली में कितना है बताइए? 11,320, 11,320 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर है, जबकि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का जनघनत्व कितना है? 46 है। तो अगर हम जनघनत्व को देखें तो सर्वाधिक जो है क्या बताइए? हाँ, अरुणाचल प्रदेश में जनघनत्व 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, वहीं बिहार में कितना है? 1106 है। केंद्र शासित प्रदेशों में अगर हम लोग देखें तो दिल्ली में सबसे ज्यादा 11,320 है, और जबकि अंडमान निकोबार में कितना है बताइए? 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है आपका। यहां पर और विस्तृत आंकड़ों को थोड़ा सा देख लीजिए जनघनत्व के। तो भारत में जनघनत्व वाले राज्य अगर देखें तो आप देखिए सर अधिकतम क्या हो गया? बिहार हो गया।
न्यूनतम क्या हो गया? अरुणाचल प्रदेश हो गया। तीन तीन हमें देखने हैं तो बिहार, पश्चिम बंगाल और केरल ले लेते हैं, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और सिक्किम ले लेते हैं। भारत में जनसंख्या घनत्व वाले केंद्र शासित प्रदेश, तो देखिए अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाले केंद्र शासित प्रदेश क्या है बताइए? दिल्ली कितना है बताओ? 11,320 है। चंडीगढ़, फिर क्या है? पुदुचेरी। और न्यूनतम वाले अगर हम लोग देखें तो अंडमान एवं निकोबार है, दादरा एवं नगर हवेली है, और फिर क्या है बताइए? लक्षद्वीप है। क्लियर हुई बात? फिर क्या है? लक्षद्वीप है। तो तीन आपको यहां से याद रखने हैं और तीन आपको यहां से याद रखने हैं। इसके बाद बात करें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की संख्या की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो देखिए 2011 की अगर हम अंतिम जनगणना रिपोर्ट के में देश की अनुसूचित जातियों, यहां पे हम लोग बात करें अनुसूचित जातियों की संख्या की बात करें तो लगभग लगभग जाति बताइए कितनी है? बीस दशमलव वन तीन सात करोड़ है, है ना, बीस दशमलव एक तीन सात करोड़ है लगभग अगर हम इस डाटा को ले लें। जो देश की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है बताइए? सोलह दशमलव छह प्रतिशत, सोलह दशमलव छह प्रतिशत है। 2001 से लेकर 2011 के दौरान इनकी जो दस की वृद्धि दर थी वो कितनी है बताइए? बीस दशमलव आठ प्रतिशत रही। क्लियर? उत्तर प्रदेश जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं पढ़ाऊंगा कि अनुसूचित जनजाति में पहले दो ही जातियां 2003 से पहले सम्मिलित थी, कौन कौन सी? बुक्सा और थारू। और 2003 के बाद फिर 10 अनुसूचित जनजातियों को और वहां पर शामिल कर दिया गया, तो कुल संख्या क्या हो गई? 12 हो गई। और उत्तर प्रदेश में वृद्धि वृद्धि दर 950 प्रतिशत के आसपास चलेगी। जब मैं प्रदेश के आंकड़ों को आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा तो मैं उन चीजों पर विस्तार से बातचीत करूंगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर हम लोग भारत में अनुसूचित जाति वाले राज्य को देखें तो अधिकतम सबसे ज्यादा कहां पे है? उत्तर प्रदेश में है, है ना। फिर कहां पे है? पश्चिम बंगाल में है, और फिर कहां पे है? बिहार में है। तीन ले लीजिए। और अगर न्यूनतम देखें तो मिजोरम में है, दमन एवं दीव में है, और दादरा एवं नागर हवेली में है। आइए इसके बाद बात करते हैं बेटा अनुसूचित जनजाति की। तो 2011 की अंतिम जनगणना रिपोर्ट के अनुसार जो अनुसूचित जनजाति की संख्या है वो देश की कुल जनसंख्या का आठ दशमलव छह प्रतिशत, मतलब अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति से अनुसूचित जनजाति की जो संख्या है वो लगभग आधी है, है ना, लगभग आधी है, है ना। भारत में अनुसूचित जनजाति वाले जो राज्य केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन से है? मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र और उड़ीसा है। मध्य प्रदेश है और महाराष्ट्र, उड़ीसा। और न्यूनतम मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि नोट पढ़ लीजिए, पुदुचेरी, दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा तथा पंजाब में कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती, है ना, कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती। आज हम लोगों ने पूरी राष्ट्रीय जनगणना के बारे में बात की, कल हम लोग पूरी उत्तर प्रदेश की जनगणना के बारे में विस्तृत रूप से बात करेंगे और सभी पक्षों को देखेंगे। यहां पर मैंने इस प्रकार से कोशिश की है कि सारे प्रश्नों को भी आप, आपको बहुत नहीं पढ़ना है, बल्कि सीमित दायरे में जाके आपको चीजों को पढ़ना है। तो आज मेरी तरफ से इतना ही, और बाकी आपको छह बजे, जैसे आप सभी लोगों के लिए जानते हैं कि छह बजे आप सभी लोगों के लिए संस्थान द्वारा लाइव प्रैक्टिस सेट का आयोजन किया जा रहा है, जिनके पीडीएफ कुछ दिन बाद आपकी वेबसाइट और बैच पर जाने शुरू हो जाएँगे। आज से कॉलम्स वेबसाइट पर बन रहे हैं। आप सभी लोग उन उन प्रैक्टिस सेट को पढ़ें और उस प्रतिस्पर्धा में भाग लें कि कैसे आप जल्दी जल्दी प्रश्नों को बना बना सकते हैं, लगा सकते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो ये ज़रूरी ये होता है बेटा कि कैसे हम इन चीज़ों को देखें, कैसे हम इन चीज़ों को करें, कैसे हम इन चीज़ों को जानें, है ना? और हमें एक माहौल मिलता है कंपटीशन का, तो कंपटीशन के हिसाब से हमारे लिए चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ पर रहें, उन प्रैक्टिस सेट्स को लगाएँ, हल करें, क्योंकि वो प्रैक्टिस सेट बिल्कुल उसी ट्रेंड पर है जिस ट्रेंड पर आपकी परीक्षा होती है। कल हम लोग जो है इसकी बात करेंगे, धीरे धीरे नोट्स भी आप लोगों को मिल जाएगा। एक नोट्स मैंने इसका जनगणना का आपको भेजा है जो यूपी स्पेशल का है, ये राष्ट्रीय का नोट्स अभी थोड़ी देर में आप लोगों को अपडेट हो जाएगा, है ना? तो चलिए इन एपिसोड्स का लाभ उठाते रहिए, शेष बात कल करते हैं। आज के लिए मेरी तरफ़ से इतना ही। Thank you so much, love you all, नमस्कार।